इलाइट स्टेडी प्लेट फॉर्म पर आप सभी का पुना स्वागत है इस वीडियो में डिस्क्सन करेंगे कुलू का अंतराष्टिया दसरा उत्सब किस भगवान की भव्यासोबा यातरा के साथ में सुरू होता है वर्स 2019 का भौतिकी का नोबिल पुर्शकर की से दिया गया स्टेड की मुद्रा क्या है ऐसे अतिमत्तो पुन प्रसन जो की वीविन तरह की प्रिक्साओं में पूछे जा सकते है सबसे पहले ही माचली प्रेस क्रंट फियर्स में कुलू का अंतराष्टिया दसरा उत्सब किस भगवान की भव्यासोबा यातरा के साथ सुरू होता है च स्मेले का जो सुबारम किया गया और राज्यापाल बंधारू दतात्तरेदिजी के द्वारा किया गया और इसका जो समापन होगा उमानिय मुख्या मंत्री जैराम ठाकुर जी के द्वारा किया जाएगा वर्स 2019 अंतराष्टिया दसरा उत्सब में कितने देवी देवताओं को प्रसासन द्वारा निमंत्रन दिया गया है प्रसासन के द्वारा कितने देवी देवताओं को इनिविटेशन दिया गया है तो इसका सही उत्तर होगा 331 नेक्स्ट वर्स 1999 में हुए कारगिल यूद में पालंपूर के सहीद जबान सोहरव कालिया के जीवन की सोर्य गाथाओं को किस के अंदर सासित परदेश के स्कूलों में पढ़ाया जाएगा तो इसका जो सही उतर है वो है दिल्ली दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है जिनका दल है आम आदमी पार्टी आपके नाम से भी जाना जाता है ज़ाओं जिसका चुनाबचिन है उसके मुख्यमंत्री है अरमिंद केजरीपाल तो अर्मिंद किज्रिबार सरकार के दोरा निर्ने लिया गया है कि जो सौरव कालिया है उनकी जो सहादत है उसके ओपर दिल्ली के जितने भी सरकारी संस्तान है वहाँ पे सलेबर्स में उनकी गाथाओं को भी इंकल्यूट किया गया है नेक्स्ट, रोहतांग दरा कीन दोग सेतरों के भी स आता है, एचियस के प्रिक्सा में भी पहले यह प्रसंद पूछा जा चुका है कितना मत्तुप्न क्रांट परेस का आप जैजा लगा सकते है, रोहतांग दरे की बात की जा रही है तो रोहतांग दरा है कुल्लू और लहल स पिछले जनवरी से लेकर सेप्टेमबर 2019 तक के क्रंट फेस प्राप करने के लिए आप हमारी वेबसाइट illustrated code.in पे जाएं दो PDF में उपलब्द हैं इनका आप जरूर लाप उठाएं next राष्ट्र अंतरस्टे घटनाओं में हाली में 8 October 2020 को बायो सेना ने कौन सा स्थापना दिवस बनाया भारतिया बायो सेना की स्थापना कब हुई थी? आपने पढ़ ली होगी इसका सही उत्तर है 8 October 1932 ठीक है? इसको आपने अच्छे से याद कर लेना है आप याद रखें 87th एरफोर्स डे सेलेब्रेट किया गया और प्रतम कब किया गया था? 8 October 1932 को सचिन तेंदुलकर को बायो सेना ने गुरूप क्याप्टन किस एरफोर्स डे के दिन बनाया था? आप से ये पुछा जा रहा है कि जो सचिन तेंदुलकर महान क्रिकेटर है भारत के उन्हें गुरूप क्याप्टन बनाया गया है 21 एरफोस डेपे बनाया गया है तो आपके सामने यहाँ पे चार आप्संस है लेकिन इसका जो सही उत्तर है ओ है 83rd किस कंपनी ने भारत की पहली बहुस तरिया प्लास्टिक संग्रह और साइकलिंग पहल सुरू किये रिसाइकलिंग करें आप इसको ठीक है यहाँ पे रिसाइकलिंग करना है कि इस कंपनी के द्वारा की गई है तो इस कंपनी का नाम है ITC राष्टिया स्वैंसेबक संग का मुख्यलिया कहां पर है आप से पुछा जा रहा है कि RSS का हैड आफिस कहां पर है हैड कोईटर कहां पर है तो आपके सामने चार आपसंस है नागपूर महराष्टरा जैपूर रज्यस्तान मनाली हिमाचल परदेश गांधी नगर गुजराद यह आपसं तो बहुत और लग रही है यह भी और लग रही है जो आपको confusion हो सकती है दो आपसंनों में हो सकती है लेकिन इसका जो सही उत्तर है वो सही उत्तर है नागपूर महराष्टरा बिजय दस्मी के सुभवसर पर इनका एक पत्थ परदर्शन किया जाता है तो कल्ले पूरे भारत में इनका पत्थ परदर्शन किया गया ठीक है आपने इसको याद रखना है और इसके प्रमुख है मोहन भागबत देश की पहली नीजी ट्रेन तेजस कहां पर संचालित होगी थोड़ा सा प्रणा करानिट पेर लेकिन प्रसन बहुत ही मतोपुर्ण है देश की पहली नीजी ट्रेन है तेजस ये कहां पर संचालित होगी ये आपसे पुछा जा रहा है तो इसका सही उत्तर है दिल्ली से कटड़ा और इसकी नेगुरेशन की गई थी UP के CM आदित्या योगिनाथ जी के द्वारा ये भी आपने याद रखना है बान में आसकर पुर्षकारों के लिए नामित की जाने बाली भारतिया फिल्म कौन सी है तो इस फिल्म का नाम है गली बॉय इसको आपने याद रखना है कुछ ऐसे फ्यक्स स्टेंट्स यहाँ पर डिसक्स करेंगे जो कि आपको बहुत ही मत्तोपुर्ण है यहाँ पर हम लोग बात करेंगे राफेल आसकल काफी सुर्खियों में है सुर्खियों में रहने का कारण क्या है क्योंकि फ्रांस के द्वारा उसका पहला राफियल भारत को सौंप दिया गया है तो बात करें बिजय दस्मी का तिहर बनाया गया तो भारतिया बायोसिना के स्थापना दिवस कब बनाया जाता है आठ अक्तुबर को बना जाता है 1922 में प्रथम बना गया था 87 इस बार 2019 में सेलेबरेट किया यह आपके दिमाग में पहले से होना चाहिए तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि विजय दस्मी और भरतिया बायोसिना के स्तापना दिवस के दिन भारत को राफिल जैसा लड़ाक को बीमान भरतिया बायोसिना में सामिल हो गया है रक्सा मंतरी राजनात सिंग की मौजुदगी में फ्रांसी सी सर है इसका नाम आपने याद रखना है बाडोक्स हेड ओपर सेरिमनी में फ्रांस ने भारत को राफिल विमान सौंपा है तो स्टेंड्स जो हमारे रक्सामंतरी राजनात जी ये कहां गया हुए थे फ्रांस का एक सर है बाडोक्स नाम है उसके हेड ओबर सेरिमनी एक आयोजन किया गया बहां पे जो राफेल है जिसका सौदा भारत के साथ में फ्रांस के साथ हुआ है ठीक है तो भारत को पहला याद रखना है यहां से तो राफेल का नाम बायुसिना प्रमुख आसकर भारतिया बायुसिना के प्रमुख कौन है राकिस कुमार बधोरिया है ठीक है तो राफेल का नाम करन किया गया भारत में ओ किया गया है आर बी जीरो जीरो बन ठीक है यह किसके नाम पे किया गया है ये किया गया है राकेस बुधोरिया के नाम पर भारत और फ्रांस के बीस 23 सितंबर 2016 को 36 राफिल विमानों को लेकर करार हुआ था इसको आपने याद रखना है ठीक है राफिल के निर्मान बाले वाले कंपणी का नाम क्या है उस कंपणी का नाम है दसाल्ट अबिसन ये भी आ तो यहाँ पर आप देख रहे हैं दसाल्ट अबिसन कंपणी ने पहला राफिल भारत को दे दिया है 36 की डील हुई है कब विची 2016 में हुई थी 35 भारत को मिलने अभी पैंडिंग है जिसके ओपर कंपनी दसाल्ट अबिसन का कहना है कि सिगरी हम भारत को ये चीज़े सारी उ याँ से याद रखनी है भारत की जो प्रमानु निती है उसमें ही कहा जाता है कि हम अपने जो अपने रक्सा समगरी है जिसम जितने भी उपकारने उनकी बृद्धी हम सिर्फ और सिर्फ भारत की रक्सा के लिए करते है किसी देश के उपर आकरमन या अपना रहव जमाने क के लिए नहीं करते है ये प्रसन स्टुएंट्स एक्चेस के लिए मेन प्रिक्सा में जो अगली प्रिक्सा होगी आपकी 2020 में उसके लिए बहुत ही मत्तोपुर्ण है देखना मेन में आप प्रसन आपको कहीं नगें देखने को जुरूर मिलेगा अब बात करेंगे नोबल भी तीन लोगों को दिया गया है जब इस सारे नोबल पुर्सकार मिल जाएंगे लास्ट में आपको कुछ ट्रिक्स बताया जाएंगे कितने लोगों को तीन-तीन मिला है उनको रिमेंबर रखने का तरिका क्या है अब सिंपल आपने इनके नाम रिमेंबर करने की कोशिस कर एक जर्नल बे में इस वीडियो को देखते रहें जब नोबल पुर्सकार सारे के सारे डिकलेर हो जाएंगे कुछ ही दिनों में तो आपको एक अलग से वीडियो पलाउट करवाने की कोशिस की जाएगी ताकि आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाए लेकिन आज के पीवल्स ये कनाडाई मूल के अमेरिकी अंत्रिक्स बेगानिक है जो अगले दो है मेर और क्यू लाउस ये स्वीजर लेंड के है इतना आपने याद रखना है कनाडियन अमेरिकन बेगानिक जेम्स पीवल्स को बहुत तिक ब्रह्मान बेगान में सेधान्ती खोज के लिए ये पुर्सकार जो नोबल मिला है वो इसकी ब्रह्मान बेगान के सेधान्ती खोज के लिए दिया गया है ठीक है और जो स्वीज बेगानिक है मिसियल मेर और क् तुरूप से एक्सो प्लेनेट की खोज के लिए दिया गया है ये दो चीजे बहुत ही इंपोडेंट है ये आपने अच्छे से याद रखनी है और अलाइड की सर्वीस वर्स का अलाइड का वेपर तो भी होने बाला है नेक्स्ट एक कोई प्रिक्सा होगी तो स्टेंस एक प् स्कार की धनरासी दी जाती है उस्ट्रों या फिलनस सीडें की मुद्रा में दी जाती है तो यहां पर पता होना चीक कि ज्याख का नाम के है 있다고 रुपै क्रोणा तो सभी उत्तर है इसका क्रो आप याद रखें जो is McMहोई एक कि iPhone क्रोणा क्रेंसी दिया गी क्योंकि है च्रोण प्रिक्सा की त्यारी कर रहे हैं तो आप हमारी वेबसाइट इलस्ट को डट इन पर जरूर जाएं इस वेबसाइट पर जाने के बाद आपको बहुत उत्कृष्ट अधेन स्मगरी मिलेगी इसका लाब आप जरूर उठाएं ताकि आप हमार्चल प्रिक्सा को अच्छे से थेंक्यू बेरी माच्च कीप वाचिंग इलस्ट इट्यूब चैनल